Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक क्विक ब्रेकफास्ट की रेसिपी। तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे सिर्फ दो मिनट में बनने वाले Cheesy Omelette की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी के लिए हमने यहाँ पर एक बोल में दो अंडे तोड़ लिए हैं। इसमें हम ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा लहसुन। आप यहाँ पर हरे लहसुन की जगह बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर हरे लहसुन का पत्ते वाला और वाइट दोनों पोर्शन लिया है। साथ ही में हम इसमें एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च पाउडर और एक चौथाई टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। नमक आप यहाँ पर अपने स्वाद के अनुसार भी ऐड कर सकते हैं। और इन अंडों को अच्छे से फेंट लेंगे। और अब एक पैन में ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून तेल। आप यहाँ पर तेल की जगह एक टेबलस्पून butter भी ऐड कर सकते हैं। तेल गरम होने के बाद हमने जो अंडे फेंट कर रखे हुए हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। इस तरह से ऐड करेंगे कि ये पूरे पैन में अच्छे से स्प्रेड हो जाए। तो यहाँ पर हम एक बात का ध्यान रखेंगे कि इस omelette को बनाते वक्त हम शुरू से ही गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। तो 30 से 35 सेकंड के लिए हमने इस omelette को पहले पका लिया और अब हम इसमें ऐड कर देंगे cheese slices. तो हमने यहाँ पर दो स्लाइसिस ऐड की है। cheese slices की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा भी सकते हैं। और अब इसे कवर करके लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो देखिए हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए और पका लिया है। ये देखिए कितना परफेक्ट हमारा चीज़ omelette बनकर तैयार हुआ है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे पैन में से निकाल लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसे ही आसान और सिंपल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।